बारत के T20 चैंपियन बनने के बाद ICC ने T20 की टीम जारी की है जिसमें बारत के 6 गिलाड़ी लिए गई हैं जिसमें रोजचरमा को कप्तान बनाया गया है लोजचरमा के साथ आर गुरबाज हैं निकोलस पूरन हैं एरोन जोन्थ हैं मारकस इस्टोनिस हैं आरतिक पांडिया राशित खान बिषय दोचें जस्परित दोम्रा पजल परूग्य और अरश्दिव सिंग अफगानिस्तान के 3 गिलाड़ी लिए गई हैं आर गुरबाज र सितिस्कुमार देढ़ी संजी सेंशन प्रवी जूरेल प्रियान पराग जर्शत्ति जैस्वार उत्रवाज गायकवाट इंकु सिंग मुकेश कुमार तुसारदेश पांडे बासिंगटन सुंदर रवी विशनोई आविश्कान खलील एहमद हैं और ब्राट पोली ने कहा है हाली सुमन गिल एक ऐसा खिलाडी है जो बविश्चे मेरी तरह कर सकता है और अगला ब्राट बन सकता है और रोजचर्माने वी हाली में एक अपनी कफ्तानी को फोड़ते हुए बयान दिया है कि भारत के लिए दो खिलाडी ऐसे हैं जो पक्तान बन सकते हैं जिस्ट पंत औ बारति कफ्तान को और एक वहादिक पांड्या के लिए नहीं कहा है लेकिन चस्परित गुम्रा ने भी बहुत बड़ा बयान दिया है और कहा है कि सुर्य कुमार जादव का कैच कभी नहीं भूलूंगा इस ट्रॉपी जीतने का सबसे मुख्यकारण मेरी नजरों में सुर्य मुलर के पुल्सौर्ण को ठुणूगा जैन्तर मॉर्कर हमनें कहा है वह रि मुलर के संद्रॉप के बारे में बात हो रही है यह रत्ष aut virus यसा ले लिया लेकिन इस ख़बर की अभी बाद में बताऊंगा सुरेश रहना ने भी बयान दिया है अभी रोजचर्मा के बारे में रोजचर्मा दुनिया के एक एक लोते ऐसे कफ्तान हैं जो एमेस दोनी किरिजगेल प्राट कोली स्कीनों से ही कंपेर करते हैं और पौतम गंबीर ने भी ये बड़ा बयान दिया है और कहा है कि मैं हर फॉर्मेट की टीम को एक अलग तरीके से तयार करूंगा और रोजचर्मा ने रोजचर्मा के बारे में कहा है पौतम गंबीर ने कि रोजचर्मा को 27 तक T20 वर्टकप की कफ्तानी करनी चाहिए जो कि उनका माइंड सेट ऐसा है किसी भी टीम के ऊपर किसी भी टाइम पर भावी हो जाते हैं रोजचर्मा की बैटिंग भी का भी मजबूत है और मोहमद कैफ ने भी बयान दिया है कि भारत ये ऐसी टीम है जो क किसी भी टीम पर भारी है इस टाइम पर भारत के मुकाबले को भी टीम नहीं है मुहमद कैप ने भी बयान दिया है हमें रोजचर्मा की कफ्तानी की तारीफ करनाय चाहिए जयोंकि वह जैस्परीत वृमरा को ऐसे टाइम पर लाते हैं जब इस सकत जरूरत होती है बाड़त पुझे अब भी समझ नहीं आ रहा है कि हम आके कार हार कैसे गए जिन्दगी भरतक नहीं भूलूंगा और जिन्दगी भरतक चुबेगी मेरे अंदर लेकिन बिन प्रेडक्टरों के इसाब से बतादी तो पहारत ने जह सब से कठिन मुकावला और अहम मुकावला जीता है फा क्यान प्राःता होगे 25 परसेंट चिट की पर्यद्या की एक में 8 परसेंट चीत की प्रंप सथिए और थान के कमिए प्रशी भी हमारी होगी वेड़ोसरमा ने भDRोड रामान दे दिया है कि हमें कहीं भी जाना पड़े हम खेलेंगी जोगे हमें खेल से प्यार है लेकिन भारत ऐसा नहीं करेगा ज़्यदी भारत पाकिस्तान का मैच होता है तो वह एक ही जगह है कि दोबई में होगा और जिम्बाम में इखला भारत की प्लेंग 11 क्या है सुब्वन गिल कप्तान है सु और वासिंग्टन सुन्दर वासिंग्टन सुन्दर के बार रवी विश्णोवी आविश्कान खलील एहमत और मुकेश कुमार है फार्ट की फिलेंग 11 होगी जहें और जिम्बाम में दोरे के लिए सुम्मंगिल कप्तान है लेकिन अगला जिए सुरा चुना जाएगा स्री वाँ पर हर्दिक पांड्या को कप्तान बनाये जाएगा किया लगता है थो स्थ हार्दिक पांड्या भी बहुत फटरनाक कप्तान करते हैं कि हथेज़िए लुके गिंस पार्टि तीम में तैयार वार बच जैने वाले डोस शरमा सबसे अधिक क्हेलने वाले भी पिलियर है जो आठ फाइनल केल चुके हैं और ब्राट कोली ने टी-20 में सबसे अधिक मैन आपता मैच खिताब जीते हैं 16 बार जो सूजय कुमार जादर के रिकोर्ड को 15 बार को तोड़ दिया है और ब्राट कोली में सबसे अधिक मैन आपता मैच चुने गई हैं पाइनल में आठ बार मैन आपता मैच चुने गई हैं ब्राट कोली और सबसे अधिक टी-20 मैच का प्रत्सत रोई सर्मा के नाम है जीतने का जिनोंने अभी तक 50 मैच जीते हैं और 48 मैच बावर आजम हैं लेकिन बावर आजम का क्या वह है चोटी मोटी जिम बांबे अफगानिस्तान बांगलादेश ऐसी टीमों के खिलाब मैच जीते रहते हैं और उनसे परसेंटेज बढ़ाते रहते हैं लेकिन बारतिय महलाओं ने भी कमाल कर दिया है दच्छड अपरिका को 10 बगेट से हरा दिया है ऐसा लग रहा आता जैसे बारतिय टीम चान बूझ कर एक मैच में जीती है और कोई बात नहीं